अब WWE जाने वाली है सऊदी अरेबिया के अंदर अपने crown jewel premium live event के लिए और यहाँ पर से बताया जा रहा है कि ये जो है फोर्थ नवंबर को होने वाला है और इसके लिए WWE के बहुत तगड़े प्लान्स हैं और यहाँ पर बताया जा रहा है कि चीज़ें अगर सही तरीके से जाती है तो एक ह्यूज सरप्राइज़ रिवील होने वाला है Crown Jewel के अराउंड या फिर Crown Jewel के दिन। ये बूज़र रेसलिंग का कहना है, बूज़र की रिपोर्ट है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि शायद वो एक सरप्राइज़ हो सकते हैं अपने क्रिस्टियानो रोनाल्डो। जी हाँ, पिछले बार भी जब WWE सऊदी अरेबिया गई थी तो जो है रोनाल्डो के रूमर्स थे कि रोनाल्डो वहाँ पर हो सकते हैं, WWE में आ सकते हैं। तो यस, अभी फ़िलहाल जो है स्टिल इस बात के रूमर्स हैं और WWE शायद ला सकते इस बार रोनाल्डो को, क्योंकि वो वहीं पर है और WWE जो है ला सकती है। WWE कोशिश करेगी कि रोनाल्डो आ जाए WWE के सऊदी अरेबिया के Crown Jewel के शो के अंदर। साथ ही में यहाँ पर बताया ये जा रहा है कि WWE जो है और भी सेलिब्रिटीज़ को ला सकती है और यहाँ पर वो भी शायद आ सकते हैं। तो ये फ़िलहाल कुछ बातें हैं, लेकिन क्रिस्टियानो रोनाल्डो एक जो है तगड़ा नेम हो सकता है जो कि आ सकते हैं WWE के Crown Jewel के इवेंट के लिए। बाकी अब देखते हैं क्या ये चीज़ होती या फिर नहीं, लेकिन ये फ़िलहाल बातें हैं। और Crown Jewel के अंदर ही WWE का प्लान है Roman Reigns and AJ Styles का मैच प्लान करने का, और WWE का प्लान है कि इन दोनों का मैच वहीं पर करवाने का। रोमन रेंस जो है सर्वाइवर सीरीज़ में भी कम्पीट करने वाले, तो ये फिलहाल कुछ अपडेट है। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं जो कि है Bray Wyatt के बारे में। तो Bray Wyatt के लिए WWE के पास प्लान्स थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Bray Wyatt की जो है अनसडनली जो है डेथ हो गई। तो टेड डिबियासे के ब्रॉडकास्ट में ये बातें जो है रिवील होती कि Bray Wyatt को जो है रूमर थे कि उनको एक नई स्टोरी लाइन, एक नया प्रोग्राम जो है WWE जो है सितंबर से पहले या फिर सितंबर में WWE उनका नया प्रोजेक्ट एक स्टार्ट करने वाली थी, नई स्टोरी लाइन स्टार्ट करने वाली थी। ये फ़िलहाल बातें हैं। एंड Bray Wyatt अगर होते तो शायद अब हमें जो है Bray Wyatt की एक न्यू स्टोरी लाइन दिखाई देती, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो है चीज़ अब कभी हो नहीं पाएगी। तो ये फ़िलहाल कुछ बातें जो कि अब जाके रिवील हुई है। ड्रू मैकिंटायर की बात करते हैं तो ड्रू मैकिंटायर के बारे में मैंने आपको जो पिछले वाले वीडियो में बताया कि जो है उनके बारे में क्या प्लान्स है, तो वो वीडियो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी ड्रू मैकिंटायर जो एक न्यू डील साइन करने वाले हैं और एक शॉर्टली डील बताई जा रही कि हो सकती है, मेजॉरिटी जो है एक साल के अराउंड कुछ हो सकती है और अगले साल मैकिंटायर में भी जो है नेक्स्ट डील साइन करेंगे। तो ये फिलहाल कुछ बात है ड्रू मैकिंटायर के बारे में। अगली स्टोरी की बात करते हैं जो कि है 20 अक्टूबर के स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए, जहां पर जॉन सीना भी होने वाले हैं। तो अभी लगभग एक महीना कंफर्म है और एक महीना पहले ही ग्यारह हज़ार टिकट सोल्ड आउट हो चुकी है इस पूरे स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए। तो देख ही सकते हो ये फ़िलहाल कुछ जो है नंबर है जो कि काफ़ी तगड़े डब्ल्यू डब्ल्यू फ़िलहाल नंबर जो है ले रही है टिकट सेलिंग के मामले में। वेल, बात करते हैं डोमिनिक मिस्टेरियो की। डोमिनिक ने अपने फादर के अगेंस्ट रेसलमेनिया में मैच में कम्पीट किया, तो इसके बारे में डोमिनिक अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हुए कहते हैं कि अपने फादर के अगेंस्ट रेसलमेनिया 39 में स्टैंड करना ये उनके लिए एक अनबिलीवेबल फीलिंग थी। तो ये फ़िलहाल कुछ डॉम डॉम ने अपने कैरेक्टर से थोड़े बाहर आकर बातें करी हैं, तो ये फ़िलहाल कुछ डोमिनिक का कहना है। और हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टोरी के बारे में जो कि है डब्ल्यू डब्ल्यू के ऑस्ट्रेलिया के शो के बारे में। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ऑस्ट्रेलिया जाने वाली है अपने पी एल ई के लिए। तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन सुपरस्टार्स को डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत अच्छा खासा पुश देने वाली है और ग्रेसन वॉलर शायद जो है चैलेंज कर सकते हैं अपने रे मिस्टेरियो या फिर सैंटोस एस्कोबार जो भी यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन होगा उस टाइम उसको। और साथ ही में ब्रॉन ब्रेकर को भी डब्ल्यू डब्ल्यू एक बिग एक बड़ा मैच देने का सोच रही है उस कार्ड पर और डब्ल्यू डब्ल्यू मार्च में जा सकती है। ये फ़िलहाल कुछ कहना है रिपोर्ट का। एंड तब तक ब्रॉन ब्रेकर रॉ पर भी स्मैकडाउन या फिर जो भी जो है रॉ या फिर स्मैकडाउन पर वो आ जाएंगे। तो ये फ़िलहाल कुछ बात है। ग्रेसन वॉलर का भी डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ जो है चीज़ कर सकती है, तो उनको भी डब्ल्यू डब्ल्यू शायद एक मैच वगैरह दे सकती है। तो ये फ़िलहाल कुछ अपडेट है डब्ल्यू डब्ल्यू के ऑस्ट्रेलिया के प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए। वेल, हम लोग बात करते हैं आखिर स्टोरी के बारे में जो कि है जॉन सीना के बारे में भी है and also C M Punk के बारे में भी एक और अपडेट है। जॉन सीना की बात करते हैं तो क्या John Cena and LA Knight का मैच होने वाला है? तो हमने देखा कि ये जो है पिछले पे, पे बैक के अंदर ये जो है आमने सामने आए थे, तो नहीं, ऐसा कोई प्लान नहीं है डब्ल्यू डब्ल्यू का। जॉन सीना एंड अपने एल ए नाइट का मैच करने के कोई भी प्लान्स नहीं है। लेकिन बात है सी एम पंक की, तो क्या सी एम पंक शिकागो के अंदर अपीयर हो सकते हैं या फिर क्या वो सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर आ सकते हैं? तो ज़रा उसका कहना है कि सी एम पंक जो है शायद अभी इसके बारे में अभी भी जो है चीज़ें कोई कंफर्म नहीं है। उनका कहना है ज़रा न्यूज़ का कि अभी भी डाउट के अंदर है। उनका कहना है कि अभी फ़िलहाल इसके बारे में कोई भी ज़्यादा अपडेट नहीं है कि क्या शायद वो आ सकते हैं या फिर नहीं। वैसे अभी रिसेंट में उन्होंने कहा कि वो फ्री है अगले टू मंथ के लिए एंड नवंबर भी आ रहा है, तो let's see क्या शिकागो में आते हैं या फिर नहीं। बाकी रॉयल रंबल के अंदर भी उनको जो है दस साल या फिर ग्यारह साल अराउंड कुछ कंप्लीट होने वाले डब्ल्यू डब्ल्यू से जाने के बाद, तो पॉसिबिलिटीज़ तो काफ़ी अच्छी खासी है, लेकिन अब देखते हैं वो कब जाके फाइनली कम बैक करते हैं। बाकी फ़िलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।